प्रयागराज में आज की स्टार्ट, शूटिंग स्टार्ट हो चुकी है, क्या कहना चाहेंगे सर? तो
सबसे पहले इन चैनल के देखने वाले जितने भी श्रोता हैं सबको पैर छू के प्रणाम कर रहा हूँ। बड़ा मज़ा आ रहा है कि सबसे बड़ी चीज़ है कि प्रयागराज जो जगह है वो आस्था का परिकाष्ठा है। कहीं ना कहीं यहाँ जिधर जाइए उधर आपको एक मंदिर मिलेगी। तो हमारे लिए बड़ा, हम जब भी निकलते हैं तो कम से कम दस मंदिर सामने होती है और भगवान का दर्शन करते हुए निकलते हैं। और आशिकी को एक आस्था के जगह पे ही हमें बनाना था और हमने कोशिश भी की और आज वो संपूर्ण रूप से अच्छा हो भी रहा है। और हमारे पराग पाटिल जिसके डायरेक्टर हैं, Amarpali Dubey जी हीरोइन हैं और हम हीरो हैं और हमारे प्रदीप शर्मा जी जो हैं वो प्रोड्यूसर हैं। तो बड़ा मज़ा आ रहा है, सबका योगदान मिल रहा है और बड़ी खूबसूरत सिनेमा बन रही है।
फिल्म में आम्रपाली दुबे को लिया गया, पहली, अ, पहले दो गाने उनके साथ आपके थे, एज ए लीड फिल्म में आप कर रहे हैं, तो क्या कहना चाहेंगे आम्रपाली?
देखिए, आम्रपाली जी के साथ मेरा बहुत पहले सिनेमा हो गया होता। मुझे लगता है कि राजा बाबू सिनेमा जो बनी थी उसका हीरो पहले मैं ही था, लेकिन टाइमिंग उनकी मिली नहीं, उनका डेट हुआ नहीं, तब तक मेरी डेट कहीं लड़ गई, लड़ गई तो मैं कहीं ना कहीं मैं बोला कि सर आप आगे कर लीजिएगा, तो उस सिनेमा का हिस्सा मैं नहीं बनाने, तो शायद मुझे लगता है कि बहुत पहले ही आम्रपाली जी का और मेरा जोड़ी आया होता, लेकिन फिर उसके बाद सुजनी बनी नहीं हम दोनों की। तो ये होता है ना कि समय से पहले भाग्य से ज़्यादा किसी को कुछ नहीं मिलता है, तो शायद अभी ही समय था आशिकी के लिए और वो समय मिला आम्रपाली जी का और चीज़ें हो रही है और बड़ा खूबसूरत सिनेमा बन रहा है, क्योंकि आम्रपाली जी अद्भुत एक्ट्रेस हैं और इनके साथ काम करने का एक सबसे बड़ा मज़ा ये है कि वन टेक चीज़ें होती है और बड़ा मज़ा आता है। और जब कोई परफॉर्मर आपके सामने होता है ना तो खुद को इंसान हंड्रेड परसेंट नहीं हंड्रेड एंड टेन परसेंट देने की कोशिश करता है। तो सामने वाला जब हंड्रेड कर रहा है ना तो कोशिश करता है आदमी हंड्रेड टेन परसेंट हम करें, तो वो मज़ा आता है। तो कुछ करने की इच्छा होती है और फिर वो चीज़ें बड़ी होने लगती है। हमारा डायरेक्टर अगर इतना सोचा है तो हम उसको अपने परफॉर्म से इतना बड़ा कर देते हैं चीज़ों को, तो वो बड़ा बेहतर होता है। तो अगर समझदार एक्टर आपके सामने खड़ा है तो आप इसलिए चीज़ें अच्छी होगी।
पहले के, अ, आपके साथ काजल राघवानी की चर्चा थी आज की के लिए, लेकिन अब भी, अ,
नहीं नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं था, कोई साइन ही नहीं हुआ था। अ, सब चीज़ें अपने लेवल पे थी, क्योंकि हमारी कहानी फाइनल नहीं हुई थी और चीज़ें था तो शायद उनका भी कहीं सिनेमा था, उनका भी डेट का पंगा था और मेरा डेट इधर था उनका और उनके पास डेट शायद नहीं था। तो फिर हम लोगों ने आम्रपाली जी को साइन किया, शायद हमारे प्रोड्यूसर का जो इच्छा था और डायरेक्टर का भी इच्छा था कि एक हमें जो करेक्टर है उसमें एक छोट जाति का करेक्टर है और उसमें फिट बैठना भी चाहिए। सिनेमा के हिसाब से करेक्टर होता है तो शायद चीज़ें वो लोगों को अच्छी लगती है और ये बेहतर सिनेमा होगा।
आज की किस प्रकार की फिल्म होगी?
देखिए, कहीं ना कहीं एक जातिवाद जो सबको घेर के रखा है, और वो चीज़ें जब सिनेमा आएगी तो हम बताएंगे रंजन भी आपको, क्योंकि वो एक अलग लेवल का आशिकी है। आशिकी दीवानगी ऐसी है, मुझे लगता है कि ऐसी दीवानगी किसी आशिकी में आपको नहीं मिली होगी। जो जितने भी हिंदी में आशिकी बनी है उस सारे आशिकी से ऊपर ये सिनेमा है, क्योंकि प्यार का मतलब ये नहीं कि किसी लड़की के लिए हम जान दे दें और जान ले लें। प्यार का मतलब ये होता है कि एक समाज को भी आईना मिले और उस प्यार के बदौलत सिर्फ उसी को नहीं सबको सम्मान मिले। तो ये एक सिनेमा है कि समाज को भी एक, एक सम्मान की तरफ ये सिनेमा लेकर जाएगा और एक अपने जिससे वो प्यार करता है उसको भी लेकर जाएगा।
अच्छा खेसारी जी, एक बात बताइए कि भोजपुरी फिल्मों के इस दौर में 20 साल, तकरीबन 20 साल हो गए, लेकिन वो आज तक स्थापित नहीं हो पाया।
हम्म।
जैसे साउथ की इंडस्ट्री स्थापित है, बंगाल की इंडस्ट्री स्थापित है, आज मराठी फिल्मों की स्थापित हो गई, तो क्या कारण है कि हम लोगों की इंडस्ट्री स्थापित नहीं हो पा रही है?
सबसे बड़ी चीज़ जानते हैं क्या है, उसमें कोई दोषी नहीं है और सब दोषी हैं। हमारे कहने का मतलब कि हमारी संख्या तो ज़्यादा है, बट हम रिस्क लेना नहीं चाहते। हमारे पास मल्टीप्लेक्स नहीं है, हमारे सिनेमा को बढ़ावा नहीं मिलता है। दूसरी चीज़ कि हम अच्छी कहानियों पे काम नहीं करते। ऐसा नहीं है रंजन भैया, आप देखिएगा हमारी कई सारी मूवियाँ आई है, मेहंदी लगा के रखना, संघर्ष, आपके बागी, मैंने बहुत ऐसी सारी चीज़, साजन चले ससुराल, जान तेरे नाम, मैंने लहू के दो रंग से लेकर मैंने जितनी भी कई सारी फिल्में, कुल्ली, तो जब कहानी पे काम होती है तो हमारी ऑडियंस हमें वो मोहब्बत देती है। बट हमें सिर्फ काम ही करना है, हमें कहानी पे वर्क नहीं करना है, तो फिर कोई मतलब नहीं है। हमारा एक जगह जो है वो मुझे लगता है कि साउथ से भी ऊपर होनी चाहिए, लेकिन आज इंडस्ट्री साउथ ऊपर इसलिए है क्योंकि वो सौ करोड़ लगाना जानते हैं। तो जब वो सौ करोड़ लगाना जानेंगे तो शायद वो डेढ़ सौ करोड़ कमाना भी जानते हैं। तो जब हम लगाएंगे ही नहीं तो हम कमाएंगे क्या? और हमारे यहाँ पंद्रह दिन में जब कहानी बन जाएगी तो सर कहाँ से वो अच्छी बन पाएगी? उसके लिए पंद्रह महीना लगाना पड़ेगा आपको कहानी पे, आपको मैं कहीं ना कहीं गाने पे। यहाँ तो सिर्फ हीरो का डेट मिला, भाई कुछ भी कर देना है, तो वो चीज़ें होगी तो सब शायद मुझे लगता है कि सबके लिए नुकसानदायक है। तो मैं आज की डेट में खुद ही कोशिश करता हूँ, खुद ही सोचता भी हूँ, और कहीं ना कहीं हमारी सोच कामयाब भी होती है। तो मुझे लगता है कि सोचने की ज़रूरत है और हर डायरेक्टर को सोचने की ज़रूरत है कि अगर वो कहानी अच्छा लिखेगा, कहानी कुछ नई ताज़ा होगी, उससे समाज को अगर कुछ मिलेगा तो शायद हमारी भी कहानी, हमारी भी सिनेमा बड़े लेवल तक पहुंचेगी। और मैं इसमें नेताओं को भी दोष नहीं दे, इसलिए नहीं दे सकता कि अगर आप उस लेवल के सिनेमा बनाएंगे, जैसे कि मेरी मेहंदी थ्री अभी रिलीज हुई तो कई मल्टीप्लेक्स में लगी और बड़े अच्छे रिस्पॉन्स रहे उसके। तो मुझे लगता है कि अगर अच्छी सिनेमा हम बनाएंगे तो उसका भी भविष्य बनेगा और आज नहीं तो कल हमारी समाज उसको देखेगी। तो कहीं ना कहीं फैक्टर हर आदमी है, उसमें मैं भी फैक्टर हूँ।
भी, डायरेक्टर भी फैक्टर है, प्रोड्यूसर भी फैक्टर है, डिस्ट्रीब्यूटर भी फैक्टर है और सरकार भी फैक्टर है। इसमें ऑडियंस का एक परसेंट का दोष नहीं है। अगर हम जो हिसाब की चीज़ें देंगे, मुझे लगता है उसी हिसाब से ऑडियंस हमें प्यार देगी।
अच्छा, पहले Bhojpuri फिल्मों का सबसे बड़ा मार्केट Bihar है, उसके बाद उत्तर प्रदेश है। तो पहले शूटिंग होती थी मुंबई में, फिर गुजरात में, अब ज़्यादातर शूटिंग हो रही है यूपी में, Bihar में क्यों नहीं हो रही है?
देखिए, Bihar में नहीं होने के कारण व्यवस्था व्यवस्था वो Bihar में नहीं मिल पा रहा है। और सब्सिडी मान के चलिए कि जो लोग हैं कि कुछ सब्सिडी से सरकार का हेल्प मिल जाता है तो उनका शूटिंग का खर्चा, जो होटल का खर्चा, जो वहाँ पे बिल पे कर रहे हैं, आज यहाँ खाने का खर्चा, होटल का खर्चा, गाड़ी का खर्चा, तेल का खर्चा, क्रेन का खर्चा, माने जो चीज़ें खर्चा होता है तो कहीं ना कहीं सरकार उसको हेल्प कर देता है। तो सब्सिडी का जो जरिया है यूपी सरकार का, वो काबिलियत तारीफ़ है और इसके लिए मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ इस सरकार को जिन्होंने सब्सिडी का दौर चलाया और हर आदमी आज सब कहीं ना कहीं कुछ जो फिल्में टूटती थी, जो प्रोड्यूसर बर्बाद हो जाते थे, तो कहीं ना कहीं सब्सिडी के आसरा से लोगों को बच बचे या ना बचे लेकिन वो बर्बाद नहीं हो पाते हैं, तो फिर आगे हिम्मत करके वो चीज़ें बनाते हैं। अगर Bihar में भी सब्सिडी का अगर दौर चल गया तो शायद मुझे लगता है कि Bihar में भी सारे लोग शूट करेंगे। अगर वो व्यवस्था उस टाइप की हो गई तो शायद क्यों नहीं Bihar में शूटिंग होगी।
सर।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.